Hello everyone, today I have taken one question, question is the population of city, decrease from 25,000 to 24,500, मतलग, आपकी population city की वो 25,000 पहले थी, अब वो कितनी हो गई है, 24,500 हो गई है, तो आपको निकालना क्या है, कितनी परसेंट वो डिक्रीज हुए है, तो आपका क्या परसेंट डिक्रीज हुए है, तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या निकालते हैं, विए कितनी पॉपलेशन डिक्रीज कितनी पॉपलेशन डिक्रीज कितनी पॉपलेशन पहले थी 25,000 अब कितनी होगी है 24,500 इसको माइनस करेंगे तो क्या है अब का 500 हरे 100 है अब आपको नेकालना है इसका find the percentage decreased percentage रिक्रीज डिक्रीज पर्बेशन डिर्ए है तो डिक्रीज पार्पलेशन डिक्रीज जो भी पॉपलेशन डिक्रीज पोप्लेकरीज दिवाई पूरिजनल पोप्लेशन पॉपलेशन कितने डिक्रीज हुई है फाइफ हंड़ेड सो राइड है यहां लिखनेंगा फाइफ हंड़ेड ओरीजनल पॉपलेशन किया थी पहले 25,000 इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं 500 तो जिए टू जीरो से यह कर गया तू जीरो से यह तू जीरो क्रॉस वन जीरो से यह वन जीरो क्रॉस बचा ट्वन्टी फाइफ टू जा 50, so defa क्या होगीा, decrease percentage कि ईतना होगीा, so decrease percentage कितना होगी dei का 2%, that's all, so in this way you can solve question very easily, thank you, have a nice day, please like and subscribe my to stay यान लोपी